Hey guys, welcome to success Dilip. मैं दिलीप कुमार और स्वागत है आपका इस वीडियो में। तो दोस्तों बहुत बड़ी गुड न्यूज़ है आप सभी कैंडिडेट के लिए। टाटा स्टील की तरफ से परमानेंट जॉब्स के लिए 2024 की पहली भर्ती आ चुकी है। आपको पता है 2024 में आपको भर्तियां ही भर्तियां मिलेगी, क्योंकि जैसे ही 2024 शुरुआत हुई है लगातार आपको वैकेंसीज देखने को मिली है या फिर उसकी अपडेट के रिगार्डिंग। तो finally guys Tata steel, Tata steel की घर से वैकेंसी निकाली गई है, यानी कि टाटा स्टील का घर है जमशेदपुर झारखंड, और यहीं से परमानेंट जॉब्स के लिए ज़बरदस्त वैकेंसी रिलीज़ की गई है, जिसके लिए कोई भी कैंडिडेट अप्लाई कर सकता है। एनी फ्रेशर कैंडिडेट बिल्कुल एलिजिबल है। यहाँ पर ओनली टेंथ पास के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, बशर्ते मैं झारखंड से हूँ और जमशेदपुर का ए टू जेड पता है टाटा स्टील डिपार्टमेंट। तो अगर आप आईटीआई कर चुके हैं तो आईटीआई कैंडिडेट भी अप्लाई कर सकते हैं। ये इनके लिए बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है। Actually tenth pass plus apprenticeship, tenth pass plus ITI या फिर ओनली टेंथ पास, सारे कैंडिडेट इस फॉर्म के लिए अप्लाई कर सकता है। कोई सा भी ट्रेड हो, ऑल ट्रेड के कैंडिडेट यहाँ पर एलिजिबल हैं। बिगेस्ट अपॉर्चुनिटी है, मौका मत छोड़ना। आप सभी कैंडिडेट के लिए झारखंड में इतनी बड़ी वैकेंसी पहली बार निकाली गई है। तो चलिए डिटेल में बात करते हैं। वैकेंसी तो निकाली गई है और ये शुरुआत है टाटा स्टील की तरफ से, लगातार आपको भर्तियां देखने को मिलेगी। और टाटा स्टील की जेई जूनियर इंजीनियर, जो जेईटी की वैकेंसी निकलती है, जूनियर इंजीनियर ट्रेनिंग, कोई डिप्लोमा स्टूडेंट है तो मैं आपको बेखबर कर दूं कि आपको एक सप्ताह के अंदर परमानेंट जॉब्स के लिए ज़बरदस्त वैकेंसीज रिलीज होने वाली है, जो कि जनवरी मंथ में हर साल रिलीज़ करती है टाटा स्टील, तो उसके लिए भी तैयार हो जाइए। चलिए पहले बात करते हैं, सबके लिए लगातार वैकेंसी आएगी, सिर्फ अभी निकाली गई है कैंडिडेट रिजर्व कैंडिडेट के लिए, जो कि हम डिस्कस करेंगे नोटिफिकेशन में। चलिए आगे बढ़ते हैं, स्टेट वाइज बात करेंगे। इससे पहले रिक्वेस्टेड है कि गाइस अगर आप अभी तक SUCCESS DILIP को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो जितने भी कैंडिडेट हैं इसी तरह जॉब्स अपडेट पाने के लिए जल्दी से सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, साथ में SUCCESS DILIP का टेलीग्राम चैनल भी ज्वाइन कर लीजिएगा। और जो भी आपका आईटीआई पास आउट है, डिप्लोमा पास आउट, अपना ट्रेड ब्रांच जरूर कमेंट करें। टेंथ पास वालों के लिए ज़बरदस्त वैकेंसी है टाटा स्टील में, तो मौका मत छोड़ना यार। वैकेंसी की इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पे पब्लिश की गई है, देख सकते हैं। टीए जो टाटा स्टील की वैकेंसी है शेड्यूल ट्राइब कैंडिडेट के लिए। वैकेंसी किसमें है, बहुत सारी रिक्रूटमेंट है कॉर्पोरेट में, लेकिन अगर आप स्कॉलरशिप, अगर आप झारखंड के कैंडिडेट हैं तो मिलेनियम स्कॉलरशिप वाला ज़रूर अप्लाई करना टाटा का, इसकी वीडियो मैं बना चुका हूँ। तो गाइज़ ये है ऑफिशियल नोटिफिकेशन, वैकेंसी रिलीज़ की गई है टाटा स्टील में। अब एक चीज़ देखकर घबराना नहीं यार, ट्रेड अप्रेंटिसशिप रिक्रूटमेंट ड्राइव 2023-24, क्योंकि ये अप्रेंटिसशिप के बाद डायरेक्टली परमानेंट जॉब दी जाती है टाटा के द्वारा, ये हमेशा याद रखना। अगर आपको नहीं पता है तो मैं यहीं पर बता दूं, टाटा स्टील पहले अप्रेंटिसशिप करवाएगी, क्योंकि टेंथ पास के कैंडिडेट अप्लाई करने के लिए एलिजिबल है यार, तो पहले अप्रेंटिसशिप करवाएगी, दो साल का होता है, उसके बाद डायरेक्टली आपको परमानेंट जॉब्स दी जाती है। ये कभी भी किसी भी तरह आपको नहीं निकालेगी, एक ऐसा डिपार्टमेंट है टाटा। ओके, फिर भी किसी को डाउट है तो आप डायरेक्टली टाटा स्टील के बारे में थोड़ा जानकारी ले सकते हैं। टाटा स्टील अप्रेंटिसशिप करवाने के बाद कभी नहीं निकालती, डायरेक्टली जॉब्स प्रोवाइड करती है। अब एक चीज़ बात है, क्योंकि ये रिजर्व कैंडिडेट के लिए है, हालांकि सबके लिए भर्तियां अब निकलेगी टाटा में, क्योंकि शुरुआत हो चुकी है।
शेड्यूल ट्राइब जो एसटी कैंडिडेट है ऑफ झारखंड, जमशेदपुर की डिपार्टमेंट के लिए रिक्रूटमेंट निकाली गई है, जो टाटा स्टील का सबसे बड़ा डिवीज़न है। और यहीं से 1961 के तहत फॉर एसटी कैंडिडेट के लिए झारखंड के लिए वैकेंसी रिलीज़ की गई है। क्वालिफिकेशंस देख लो, ये मैटर करता है, मैट्रिकुलेशन या फिर इसके इक्वालमेंट में आप कैंडिडेट हैं तो बिल्कुल अप्लाई कर सकते हैं। Minimum aggregate mark of sixty percent, must have English, science and mathematics. जो भी कैंडिडेट एलिजिबल है सिक्सटी परसेंट मार्क्स है आपका, आप बिल्कुल अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन मैं भी झारखंड से हूँ तो आराम से मैं इसके रिक्रूटमेंट प्रोसेस को जानता हूँ। जितने भी स्टूडेंट हैं, अगर आपने टेंथ पास कर रखी है तो बेझिझक अप्लाई करें, बट ध्यान रखिए आपका एसटी कैंडिडेट होना चाहिए, वो भी झारखंड स्टेट का। प्लस क्या है कि आपने आईटीआई कर रखी हो तो भी कैंडिडेट अप्लाई ज़रूर करना, क्योंकि आपने टेंथ पास करके आईटीआई किया है तो जो भी कैंडिडेट आईटीआई करके जाओगे तो उनकी प्रमोशन बहुत जल्दी मिलती है यहाँ पे, क्योंकि आपके पास स्किल्स की सर्टिफिकेट है, ट्रेनिंग की सर्टिफिकेट है, ट्रेड की सर्टिफिकेट है। तो जो भी ट्रेड है आप ज़रूर अप्लाई करें अगर आप एसटी कैंडिडेट हैं और झारखंड से हैं तो। ओके, और टेंशन न लें, सबके लिए भर्तियाँ आएगी, स्टेप बाय स्टेप आपको निकलने देखने को मिलेगी, क्योंकि जनवरी से फरवरी के मार्च तक बहुत ज़्यादा वैकेंसी टाटा स्टील से निकलती है। एज कितनी होनी चाहिए फर्स्ट ऑफ ऑल देख लो, एज एक जनवरी 2004 से लेकर एक जुलाई 2008 के बीच में आपकी एज जो है वो होनी चाहिए गाइस। तो ये एक चीज़ का फोकस करना यार कि आपका एज यहाँ पर कम रखा गया है, तो एक बार एज ज़रूर चेक कर लें अगर आप आईटीआई हैं या फिर टेंथ पास जो भी कैंडिडेट हैं। नेक्स्ट देख सकते हैं फिजिकल फिटनेस की, तो फिजिकल फिटनेस आपका जो हाइट रहेगा 152 सेंटीमीटर, एक सौ बावन सेंटीमीटर आपकी हाइट होनी चाहिए। और अगर आप गर्ल्स कैंडिडेट अप्लाई कर रहे हैं तो 142 सेंटीमीटर आपकी जो है वो हाइट होगी। वेट 45 किलो होगा, गर्ल्स के लिए 40 kilo. Expansion of chest 5 centimetre, power of glasses इनका 4.0 चलेगा, maximum six by six eye visual वाले कैंडिडेट अप्लाई कर सकता है। डोमिसाइल चलेगा स्टेट ऑफ झारखंड, क्योंकि वैकेंसी जमशेदपुर से रिलीज की गई है, वो भी एसटी से। ये वैकेंसी क्यों निकाली गई? क्योंकि इसको लेकर काफ़ी कंट्रोवर्सी होते रहता है यार झारखंड में कि category wise Tata steel vacancy क्यों नहीं निकालती है उनके लोकल कैंडिडेट के लिए। तो ये लोकल के लिए निकाली गई है, सबके लिए भर्ती आएगी, टेंशन ना लें। सबसे पहले देख लो स्टाइपेंड एंड ट्रेनिंग की डिटेल्स, यहाँ पर मैं आपको बहुत चीज़ें बताऊंगा। यहाँ पर सबसे पहले बताता रहा allocation of trade, duration of training. Element जो ट्रेड रहेगा will be based on merit of the candidate, the interview, interviews के माध्यम से सिलेक्शन होगा। The duration will be two year की जो होगा जो आपका ट्रेनिंग होगा, यानी कि अप्रेंटिसशिप की। Attend an individual module pass marks, जो कि गवर्नमेंट के गाइडलाइंस को फॉलो करते हैं। ट्रेड अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग प्रोग्राम जो government by apprenticeship act 1961 latest administration. अब एक चीज़ का ध्यान लो, जो भी कैंडिडेट टाटा से जॉब करता है उसको क्या दिया जाता है, क्या निकाल दी जाती है, तो यहाँ पर साफ साफ लिखा गया है on successful completion of training and being awarded the national apprenticeship certificate on clearing the all India trade test, A I T T की जो सर्टिफिकेट मिलेगी। If appointed The candidate can be placed at any location of Tata Steel Limited या फिर subsidiary any group companies of Tata Steel. यानी कि ट्रेनिंग के बाद डायरेक्टली आपको परमानेंट जॉब्स दे दी जाएगी किसी भी टाटा स्टील के अदर डिवीजन में, यानी इंडियाज़ में कई सारे डिपार्टमेंट हैं, या फिर जो भी टाटा स्टील के सब्सिडरी हैं, जैसे कि जिंदल स्टील हो गया, एम एस शक्ति स्टील हो गया, टाटा पावर हो गया, कहीं पर भी आपको जॉब दिया जा सकता है। क्लियर हो गया कि कभी भी अप्रेंटिसशिप के बाद आपको नहीं निकालती है, तो ये एक परमानेंट जॉब्स है। ओके गाइस, तो आपको डाउट नहीं होनी चाहिए। और बहुत अच्छी बात है क्योंकि इंडिया में एक ऐसा यही डिपार्टमेंट है टाटा स्टील जो आपको जॉब्स भी देती है। और टाटा स्टील में जॉब लग जाए यार, सरकारी नौकरी से कम नहीं है। मैं तो सरकारी नौकरी से भी बेहतर मानता हूँ, अगर ग्रुप डी से अच्छा तो टाटा स्टील ही है। लोकेशन, क्वार्टर सब कुछ मिलता है, जो चीज़ सरकारी नौकरी में सेम सुविधा टाटा में। उसके बाद कैसे अप्लाई करना है तो इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पे विजिट करके आप फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। और कुछ डाउट है तो कमेंट कर दीजिएगा फॉर्म भरने के रिगार्डिंग सारा चीज़ बताया गया। ये रजिस्ट्रेशन का लिंक है, ये रजिस्ट्रेशन एप्लीकेशन फॉर्म का लिंक है, और कुछ डाउट है तो ईमेल आईडी में क्वेरी कर सकते हैं, इसका भी लिंक आपको बताया गया है। लास्ट डेट है पाँच जनवरी से सोलह जनवरी तक, तो जो भी कैंडिडेट हैं सोलह जनवरी तक लास्ट डेट है, ज़रूर अप्लाई करें। एडमिट कार्ड आपको अठारह आठ फरवरी को आएगी और रिटन एग्जाम जो रखा गया है वो चौदह फरवरी दो हज़ार तेईस को रिटन टेस्ट होगा, जो कि कंडक्टेड किया जाएगा किसी भी जगह पे आपका। स्पेशल इंस्ट्रक्शंस देख सकते हैं सोलह जनवरी, जो कि मैं बता चुका हूँ। The candidate pay required charge quite the advertisement R S five hundred for eligible talking assessment, please payment through online payment. तो आपका एप्लीकेशन फ़ी भी लगने वाला है यार एस टी के लिए, लेकिन इसमें माफ़ नहीं करेगा क्योंकि टाटा स्टील है। पाँच सौ रुपये आपको एप्लीकेशन चार्ज लगेगा। सिलेक्शन प्रोसीजर रिटन टेस्ट के माध्यम से होगा, जो कि ऑनलाइन सी बी टी होगा, and personal interviews. Female candidate are ignore to apply, यानी कि गर्ल्स कैंडिडेट के लिए टाटा स्टील मोटिवेट करता है हमेशा कि फॉर्म ज़रूर अप्लाई करें, स्पेशली रिक्वेस्ट सब समझ लो। तो जो भी कैंडिडेट हैं जाओ जाकर अप्लाई करो, लास्ट डेट सोलह जनवरी तक है, ध्यान रखना। ओनली झारखंड के स्टूडेंट, वो भी एसटी कैंडिडेट, और सबके लिए भर्तियां आएगी, उसके लिए टेंशन ना लें, इसके लिए स्पेशली निकाली गई है। और अप्रेंटिसशिप के बाद डायरेक्टली परमानेंट जॉब्स मिलेगी। अब इसमें स्टाइपेंड कितनी मिलेगी, क्या चीज़ होगा, इसका कोई भी जिक्र अभी तक नहीं किया गया है। जैसे ज्वाइन करते हो अप्रॉक्सीमेटली पचहत्तर सौ से के बीच में, साढ़े आठ हज़ार के बीच में स्टाइपेंड मिलती है, या फिर दस हज़ार में मिलती है, क्योंकि एसटी कैंडिडेट है और टाटा स्टील का अप्रेंटिसशिप कुछ अभी परफेक्ट रूप से बताया नहीं गया है, फिर भी आप मान लो कि आठ से दस हज़ार के बीच में आपको स्टाइपेंड प्रोवाइड की जाएगी। होपफुली गाइस जाओ जाकर अप्लाई करो, कुछ डाउट है तो कमेंट करके बताना। वीडियो इस पर लगी हो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद। याद रखना आईटीआई के स्टूडेंट भी अप्लाई करें अगर आप एसटी कैंडिडेट हैं तो। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।